नमस्कार और आप देखे हैं पलपल मेडिकल एंट्रेंस टेस्ट यानी नीट की परिक्षा में राजस्तान के सिकर के नलिन खाड़ेवाल ने टोपक किया नीट की परिक्षा में पहली रेंक लाने वाले नलिन को 720 में से 701 नमबर मिला नलिन की पिता पेशेशेड टॉक्टर हैं और भाई भी MBBS की पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन आपको बता दें कि नलिन के ऐसे कौन सा परहेज है जिसकी वज़े से वो आज टोपक कर चुके हैं और पूरे राजस्तान का ही नहीं बलकि पूरे देश का नाम प्लोशन किया 2019 के टोपर नलिन खांडेवाल ने एक टीवी चैनल को बताया कि उन्होंने पढ़ाई के दोरान सिर्फ एक परहेज रखा और वो परहेज है स्मार्ट फोन से दूरी का जी हाँ उन्होंने अपने टोप करने की पूरी कहानी बताई नरेलन कहते हैं कि मैंने कभी भी स्मार्ट फोन का फ्रेयोप नहीं किया घरवालों से बाचीत करने के लिए सामाने फोन रखता था वे कहते हैं कि मैंने कभी भी सोशल मीडिया का भी यूज नहीं किया और परिवार के साथ किसी भी पार्टी या सोशल गेदरिंग में हिस्सा लेने से बस्ता रहा हूँ सीकर में ही स्कूली पढ़ाई करने के बाद नरेल पिछले दो साल से जैपूर की एक कोचिंग सेंटर में पढ़ रहे थे नरेलिन का कहना है कि दो साल उन्हें NCRT की किताबों से पढ़ाई के साथ साथ कोचिंग ली जिसमें से 6-7 गंटे तक रोजाना पढ़ाई करनी पढ़ती थी उन्होंने कहा कि पढ़ाई कितने गंटे करते हैं ये मैटर नहीं करता पढ़ाई आप लगातार करें तो बहतर नतीजे सामने आएंगे उन्होंने ये भी कहा कि कभी भी स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए और अगर किसी भी प्रकार का आपको डाउट है तो उसे अपने टीचर से जरूर बुछना चाहिए बच्चों के मन में अक्सर यह बात आती है कि छोटा डाउट है या उनके मन में एक आदा कोई प्रेशन होता है जिसका जवाब उन्हें साइद नहीं मिल पाता उनके बीच में एक संकोच होता है कि बार-बार पूछेंगे तो लोग कहेंगे कि एक छोटा सा सवाल है जिसे बार-बार पूछ रहा है मगर एक होनहार विद्यार्थी को ऐसा नहीं सोचना चाहिए और अपने हर डाउट्स को क्लियर करके पूछना चाहिए चाहें वो टीचर हो या कोई बड़ा भाई नहलिन जैसे लोगों का और ऐसे ही बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो टोपर बनना चाहते हैं उन्हें कहा कि वे भी दिल्ली के एमस में पढ़ना चाहते हैं अपनी स्फलता का स्रेय उन्होंने अपने माबाप को दिया नहीं के पितार राकेश खांडेवाल ने कहा कि वह सुरू से ही मेधावी रहा है और बारवी की परिक्षा में भी पिच्चान में परतिशत नमबर लाए थे उन्हें पढ़ाई के लिए कुछ भी करने के जरूरत नहीं पढ़ती वे पढ़ता रहता है